हेलो एर्वान आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल में आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाए वो है ग्लेंड मार्क फार्मा शेर लेटेस्ट न्यूस टॉक टॉबाइनाव कल के दिन पर हमने देखा ग्लेंड मार्क ने अपने Q1 नंबर्स डिकलर किये जिसके चलते आने वाले समय में ग्लेंड मार्क में काफी बड़ी रैली हम देख सकते हैं हम जानते हैं पिछले एक से डेड़ मेने में इस स्टॉक काफी करेक्शन हो चुका है करीबन 690 से ये स्टॉक इस समय 570 पर आ चुका है ये एक मेने का उसका ट जिसके चलते हैं यहां पर ग्लेंड मार्क में आप बाइंग कर सकते हैं बहुत ही बैदरी इंड कंपनी रिसेंटली हमने देखा था ग्लेंड मार्क लाइफ सांस एक IPO लांच हुआ था जिसमें भी काफी अच्छा क्या सकते हैं डीसेंट इनफ प्रिस्टिंग गेन मिला था और इस समय वह अच्छे कासे कैसकते हैं प्रिमियम के साथ अभी भी वह स्टॉक ट्रेड कर रहा है ग्लैंड मार्क फार्मा भी एक हम सब ही जानते हैं वेल एस्टाबलिस्ट कंपनी और वन अफ जायन्स है फार्मा सेक्टर का इस समय इंडियन स्टॉक मार्किट में काफी पिट चुका है काफी कंसॉलिडेशन कर चुका है अब यह बारी है कि अपने और इजनल वेल पर जाए तो यह क्यों नमबर कैसे हैं सबसे पहले वीडियो में वह देखेंगे साथ ही में टेकनिकल पार्ट भी दिखेंगे स्टॉक का इस लिए वीडियो को एंड तक जरू द बताना जाओंगा मैं एक से भी रेजिस्ट ऑथराइस परसन हों सिंस 2007 असोसे टेटेट विटन व्रॉप्स बोकिंग फर्मस इंडिया फानिशल कंसल्टन इंवेस्टमेंट अडवाज अडवाजर मूचल फंड मैनेजर साइपी मैनेजर अडवाजरी प्रोडॉडक्स से का विविल सी दर मूचल फंड डेटा ऑफ जून मंद लेवल्स देखेंगे एसे में लेवल्स देखेंगे और एक साथ ही में चार्ट पैटन देखेंगे पिछले अलग अलग डूरेशन का तो सबसे पहले वीडियो की शुरुवात में कल का एक रिमाइंटर देना चाहूंगा कल पंतरा ओगर्स दुपैर को तीन बजे फिर से हम यूट्यूब लाइव में जुडएंगे आपके जितने भी स्टॉक मार्केट के पॉर्टफोलो के क्वेरीज नए स्टॉक में कुछ इन्वेस्ट करना है करना है नहीं करना चाहिए जो भी आपके क्वेशन से आप मुझ की है उसका एक बार और वी देना चाहूंगा आपको इस समय 30 डेस का पैकेज आपको 4999 का पड़ेगा 90 डेस का पैकेज आपको 11999 में पड़ेगा दोनों ही पैकेज में आपको 15 से 20 कॉल पूरे महिने में दिये जाएंगे जो आप डिलिवरी बेस इंट्राडे बेस ट्रेड क सकते हैं साती में ऐसे स्टाओक हमारी पकड़ है जो स्टाओक हमारे इंटरन क्र кад उठाइए और अपने portfolio को और भी profitable बनाईए सबसे पहले revenue की बात करते हैं ग्लैनमा का revenue देख लेते हैं पिछले साल अगर यह सबसे पहले जो फिगर रुपीज यह सबसे पहले समझ लिए और पिछले साल जो फिगर था टोटल revenue का वो था करीबन 23447 इस बार जो फिगर आया है 29648 यानि आल्मोस पास जार का ग्रोथ हुआ in terms of revenue generation जिसके चलते total profit net profit पे भी हम growth देखेंगे लेकिन उसके पहले expenses देखने होंगे तो total expenses पिछले साल था 20736 इस बार जो expenses आया है 25799 expenses को in line रखा गया in terms of revenue generation total profit पिछले साल अगर हम देखें तो 3296 का था जबके इस बार जो total profit आया है 4435 और net profit की बात करें तो net profit यहां पे clear cut दिख रहा है पिछले साल 2540 इस बार जो net profit आया है 3065 और अगर देखें तो revenue अच्छे से growth हुआ है साथी में total expenses को control में रखा गया है और उसके बार total profit और net profit पे भी growth देखा गया है तो results बहुत ही बढ़िया है EPS अगर देखें तो पिछले साल 9 रुपे का था इस बार 10.86 यानि almost 1 रुपया 86 पैसे का growth यहां पे हुआ है in terms of earnings per share ratio जिसके जलते ही यहां पे stock में अच्छे 801 rally हम आने वाले समय में देख सकते हैं profit and loss summary की highlights अगर देखें यहां पे जो report आपको यह report exactly BAC.com पे मिल जाएगी आपको year on year growth देखें तो करीबन 26% का growth हुआ है और साथी में quarter on quarter देखें तो करीबन साड़े 3% का growth हुआ है exactly अगर देखें यहां पे तो revenue अच्छे से growth हुआ है revenue में 26% का growth है quarter on quarter साड़े 3% का growth है profit before margin या फिर कह सकते profit before tax अगर जिसे हम कहते हैं या specifically अगर हम देखे profit after tax की बात करें तो year on year 20% का growth हुआ है और quarter on quarter देखें तो 31% का growth हुआ है तो net profit में 20% का growth year on year quarter on quarter 31% का growth जिसके चलते हैं यहां पे landmark में rally आएगी landmark अगर कल का closing देखें तो 563 का है एक साल के निफ्टी के साथ compare करें तो माइनस 25% का return दिया है पिछले एक साल में यानि काफी correction में रहा है काफी स्टॉक consolidation में रहा है तो अब इसके स्टॉक के चलने की बारी है मार्केट के अप्लाइशन देखें तो करीबन 16,000 क्रोड का मार्केट के अप्लाइशन स्टॉक का तो और अलग देखें थे consolidation काफी स्टॉक धेल चुका है mutual fund data की बात करें तो 14 mutual fund company ने buy किया है 15 mutual fund companies ने sell किया है और ओल और इन नाउट शेर्स देखें तो करीबन डेड़ लाग का इन नाउट हुआ है between 14 mutual fund companies buying and 15 mutual fund companies selling returns percentage देखें तो एक मेने में negative 15% का return तीन मेने में negative 10% चे मेने में positive 12% एक साल में 22% का सिप रिटन तीन साल में तो और अगर देखें तो तीन साल में और स्पेसिफिकली पाथ साल में काफी negative return है लेकिन स्पेसिफिकली अगर शॉर्ट टम अप लेयर है तो वन मन्त और त्री मन्स का अगर डिटा देख रहे हैं तो काफी चर्री करेक्शन ये स्टाउक जल चुका है 689-563 पे तो तैकनिकली यहां पर मंश बैक देना जरूरी है रिक्रेडिक्शन देना जरूरी है साथी एक क्यों कोन हम गां करेंगे जहां पर टेक्निकल रिक्षन पॉइंड और Frei S.I. 28.9 यानि 30 के भी नीचे आ चुका है यानि clear cut oversold है M.F.I. 12.95 यानि ये भी 30 के नीचे है तो दोनों ही कह सकते हैं indicators जो है वो indicate कर रहे हैं कि यहां पर retraction कभी ना कभी ये देखा जाएगा very short term duration में 30 days में 627 है 50 days में 632 है दोनों के नीचे इस समय ये trade कर रहा है तो clear cut indication है काफी oversold हो चुका है काफी pit चुका है ये stock और specifically SMA levels के इसाब से देखे तो retraction होना बनता है यहां पर पिछले 5 दिन का chart pattern देखे जो 5 दिन में जो highest point था वो था 596 का lowest हम देखने 560 के आसपास देख रहा है एक मेने में highest point था 689 क जबके इस समय ये stock 563 के आसपास यानि 130 रुप्या यहां पर down हो चुका है एक मेने में और तीन मेने का अगर topmost point देखे तो फिर से 689 दिख रहा है उसके पहले consolidation phase में था और वहां से एक sharp correction आया है लेकिन ये sharp correction retract होने के chances जादा है और जिसके चलते हैं यहां पर आपको landmark में investment करनाña चाहिए price and volume data देखे तो यहां पर 22 लाका ट्रेडिंग वॉलूम में जिसमें से 6 लाग के delivery quantity है एक उस पहले थसरे का देखे तो 13 लाका ट्रेडिंग वॉलूम में jिसमें से 4 लाग के delivery quantity एक week का average देखे तो पंदरा लाका परसन के आसपास है डिए के बास 27 परसन अच्छा कासा होल्डिंग डिए का इस कंपनी में एफ आइस के पास सुरी 27 परसन डिए आइस की बात करें तो 9.73 और पॉब्लिक ओल्डिंग की बात करें 16.82 तो मैजोरिटी अगर जो वीडियो आपको पसंद आ रहेगा आपके स्क्रीन पर आपको मेरा मोबाइल नमबर मेरा इमेल इडि मेरे सुशल मीडा प्लाटफॉर्म फ्लैश हो रहा है साथी में मेरे website का नाम फ्लैश हो रहा है अगर आपको इक्वीटी में और करन्सी में किसी भी सेग्मेंट में झाल झाल